दोस्तों ये दिया भी विराट कोली को एक महान बले बाज बाते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों जब केके यार ने शुरुवात में ही आरसीवी की गिंद बाजों के आगे घुट ने टेक दिये तब निशले क्रम के बले बाजों ने कॉलकता की थोड़ी बहुत वापसी जरूर करवाई और जैसे तैसे करके 128 रन बनाए और इस लक्ष का पीछा करते हुए विराट कोली ने आरसीवी की तावड दोड शुरुवात जरूर कराई लेकिन उवेश यादों की खतरनाग गेंदबाजी के आगे केके आर के सबी प्रशन सक यही बोल रहा है कि पिक्चर अभी बागी है यदि आपको भी इस सांस रोग देने वाले मुकाबले की पूरी हाइलाइट्स के बारे में जानना है तो हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या रगता है कि विराट कोली और शुरेश अइयर में कौन है खतरनाग बल्यबाज इस बात का जवाब होगे निचे कॉमेंट सेक्षिन में जरूर दीजेगा दोस्तों KKR और RCB के बीच में खेले जा रहे आईपल के चटवे मुकाबले में हमें गजब का रोमाज देखने को मिला ये मुकाबला उट की तरह हो गया कभी इस करवर्ट तो कभी उस करवर्ट किसी को कुछ भी पता नहीं था कि इस मुकाबले में कौन सी टीम जीत रही है इस मुकाबले में RCB के कप्तान डुपलेसिस ने टॉस जीत कर पहले गिंदबाज दी करने का फैसला किया और उनके गिंदबाजों ने उनके फैसले को सही साबित करते हुए केके यार को 128 रणों पर ही रोग दिया और इस लक्ष का पीछा करने उत्री RCB के बल्लेबाजों की जिस तरीके से उमेश यादों ने क्लास लगाई है उसे देखना सच में अद्बुत था जिया दोस्तों आपको बता दे कि जब केके यार के सलामी बल्लेबाज अजिंक रहाने और वेंकटेश अईयर ओपनिंग करने के लिए आये इसके बाद अभी केके यार संभल पाती की मिस्ट्री स्पिनर हसरंगा आकर कपतान सुरेश अईयर को भी पविलन की रहा दिखा दे अब यहाँ से पूरी केके यार की टीम जैसे ताश के पत्तों की तरह भिखर गई और आपको बता दे कि निश्लेक्रम के बल्ले बाजों की अच्छी बल्ले बाजी की बतौलत के के यार ने 128 रनों का लक्ष आरसीवी के सामने रखा और वही अगर गेंदबाजी की बात करें तो बैंगलूडू के गेंदबाजों ने इस मुकावले में गजब की गेंदबाजी स्पिनर हसरंगा ने चार विकेट अपने नाम कर लिये तो वहीं अनकैप्ड घिलाडी अकाश दिप्थिंग ने तीन सफलताई अपने नाम की औ और वहीं पिछले साल के परपल कैप होलडर हर्शल पटेल ने दो बल्ले वासूं को पविलिन की राह दिखा दी और वहीं उन्होंने अपने चार ओवर के कोटे में महज 11 रन खर्च किये दोस्तो 128 रन जैसे मामूली लक्ष का पीछा करने उत्री आर्सीबी की टीम को उमेश यादो ने पहले ही ओवर में तगड़ा जटका दे कर जब बता दिया कि पिक्चर अभी बाकी है कतान डुपलेजिस के साथ ओपनिंग करने आए अनुझ रावत को यादा उने खाता भी नहीं खोलने दिया उनकी एक बहतरीन बाहर जाती गेंद को अनुझ समझ नहीं पाए और विकेट के पीछे खड़े दिनेश कार्थिक को कैच उस्त हमा कर पवेलियन लॉट गए लेकिन दोस्तों इसके बाद मैदान पर बल्ले बाजी करने आए दुनिया के महान बल्ले बाजों में से एक विराट कोली ने आते ही उमेश रादो को दो करारे चौके लगाए और उनकी आतिशी बल्ले बाजी को देकर मैदान में सभी प्रशन सक जूम उटे आज विराट कोली जिस मूड में बल्ले बाजी करने उतरे थे उसे देखते हुए ऐसा लग रहा था कि वो इस मुकाबले में 10 ओवर के भीतर ही मैच को खत्म करना चाहते हैं लेकिन दूसरे छोर पर बल्ले बाजी करने आए कदार डूपलेस तो आज के मुकाबले में शामिल किये गए टिम साउदी ने अजिंक रहाने के हाथों उन्हें कैच आउट करवा कर दो ओवर के भीतरी आरसीवी को दूसरा जटका दे डाला अब यहां से मुकाबले का रुमांच अपने चरम पर पहुँचने लगा लिकिन अभी भी आरसीवी के प्रशन सवों को यहीं उम्मीती की मैदान पर विराट कोली जैसा भरोसे बंद बल्ले बाज बल्ले बाजी कर रहा है लेकिन शायद उनको यह नहीं पता था कि निलामी में पहली बार अंसोल्ड रहने वाले उमेश यादव इस मुकाबले में गदर मचाने उतरे हैं जियां उनकी आखों की गलती हुई और गेंद बाज ने आगे विराट कोली जैसे घातक बल्ले बाज भी घुटने टेकते हुए नजर आए उसको बता दे कि तीसरे ओवर की पहली गेंद पर उमेश यादव ने विराट कोली को भी शेल्टन जैक्सन के हाथो कैच आउट कराकर आरसीवी को बड़ा जटका दे दिया और तीन उबर के बाद 22 रनों पर ही बैंगलूरू अपने तीन महत पूर्ण विकेट कवा चुकी है दोस्तो जिस कदर उमेश यादव इस मुकाबले में कहर बरपाते हुए गेंद बाजी करना है उसको देखते हुए तो ऐसा लग रहा है कि आरसीवी इस मुकाबले में 49 रनों से भी पहले ओल आउट हो जाएगी भी आरसीवी को जीत के लिए 84 गेंदों में 33 रनों की दर्कार है वैसे देखने वाली बात तो यह है कि लक्ष काफी आसान लगता है लेकिन केके आर के घातक गेंद बाजों के आगे यही लक्ष काफी मुश्किल है वहीं अगर उमेश रियादाओ की गेंद बाजी की बात करे तो उन्होंने 3 ओवर में महस 12 रन खर्च करते हुए 2 महत्वपूर्ण सफलताएं अपने नाम की है और उनका बखोवी साथ निभाते हुए टेम सावधी ने 2 ओवर में महस 39 रन देते हुए महत्वपूर्ण एक विकट अपने नाम की है तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि आरसी भी इस मुकाबले को जीतने में सफ़ालो पाएगी या पर ने इस बात का जबाब हुए ने इचे कॉमेंट सेक्षिन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्स्प्राइब की जमारी झालूर ऑपूर रवटियू झालूर